उत्तर प्रदेश में चुनावी विषाद अब बिछड़ने लगी है। सभी राजनीतिक पार्टियाँ अपने तरीके से वोटरों को आकर्षित करने के जद्दोजहद में जुट गई हैं। हम बात करें मऊ जनपद में तो यहाँ पर दो जाति का विशेष प्रभाव है, चौहान और राजभर। राजभर जाति के वोट का जो बंटवारा है कहीं ना कहीं ओम प्रकाश राजभर करते हैं तो मऊ जनपद में अनिल राजभर का भी कहीं ना कहीं दावेदारी रहती है। ऐसे में मेरे साथ हैं राजभर समाज के एक नेता मनोज राजभर। इनसे इनका पूरा परिचय जानेंगे, इसके साथ ही इनका राजनीतिक विचार जानेंगे। अपना परिचय दीजिए।
मनोज राजभर जनमत मोर्चा घोसी विधानसभा से बिलोंग करता हूँ और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ।
जी। राजभर जाति का क्या इस समय चल रहा है विचारधारा की?
राजभर समाज संपूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के साथ इसलिए कि आज़ादी से अब तक कहें तो हज़ारों वर्ष से अब तक महाराजा सुहेलदेव राजभर के जो नाम को आज जो उजागर किया इतिहास के पन्नों से जो दबा हुआ था वो भारतीय जनता पार्टी ने किया। जैसे श्रावस्ती में महाराजा सुहेलदेव राजभर भव्य स्मारक बन रहा है। यहाँ गाजीपुर में प्रधानमंत्री जी आए थे, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी, और उन्होंने डाक टिकट जारी किया। तमाम ऐसी योजना चलाए, रेल महाराजा सुहेलदेव जी के नाम पर रेल गाजीपुर से और नई दिल्ली तक चल रही है। तमाम ऐसे योजनाओं के साथ समाज के हित में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत कुछ किया, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के साथ समाज साथ रहेगा।
वो समाज के तो पहले विचारधारा को आगे किए ओम प्रकाश राजभर, वो आज कहते हैं भारतीय जनता पार्टी केवल वोट लेती है, बस राजभरों का शोषण कर रही है।
नहीं नहीं, माननीय ओम प्रकाश राजभर जी ने भारतीय जनता पार्टी का जो साथ छोड़े वे बहुत गलत किए, इससे समाज का नुकसान हुआ।
हम्म।
उनको भारतीय जनता पार्टी में बना रहना चाहिए था, जिससे समाज का और उनके पार्टी का भी बहुत बड़ा जो है कि बढ़ी होती इस प्रदेश में।
लेकिन ये बात मानते हैं ना कि ओम प्रकाश राजभर ने ही राजभर समाज की बात को आगे किया, कहीं ना कहीं स्टैंड किया।
नहीं नहीं, सोलह वर्ष से तो माननीय मुख्तार अंसारी बाहुबली माफिया को जिताते रहे यहाँ से, और उनकी वो उन्होंने उनको बढ़ाने का काम किया, न कि वो समाज को बढ़ाने का काम किया।
हम्म। नहीं बढ़ाने काम किया।
समाज को जब बढ़ाते हैं, जब अभी राष्ट्रीय पार्टी से गठबंधन न हो, अकेले चुनाव जब लड़ते हैं मैदान में, तो राजभरों को लड़ाते हैं चुनाव हर सीट पर, और प्रत्येक प्रत्याशियों का दो मंडे तीन मंडे खेत बिक जाता है, जेवर रख जाती है बंधे पर। अभी जी जितने प्रत्याशी वो लड़ाते हैं जब गठबंधन नहीं रहता, जैसे ही गठबंधन होगा तो अब आठ सीट उनको गठबंधन में मिली थी तो समाज को मिली थी, राजभर समाज को।
खेत ओम प्रकाश राजभर बिचवा देते हैं। हम्म।
वह तीन सीट पर अपने लड़े, समधी को अपने लड़ाए, अपने बेटे को लड़ाए, एक सीट बाबू साहब को वहाँ पर बेच दिए सुल्तानपुर में जी, और चार सीट अनुसूचित जाति के लिए ओके लिए।
हम्म। अच्छा, बेच देते हैं क्या सीट वोट? हम्म, तो वही बेचे थे कि सोचा?
वो चार सीट जब हम जानते हैं कि हमको इस थाली में नहीं खाना है तो उस थाली को लेने की क्या उचित है। अनुसूचित सीट की जो उन्होंने सी, सीट लिया वो गलत लिए, चार वो भी सीट बेच दिए।
हम्म।
गैर राजभर कभी न लड़ाए न कभी लड़ाएंगे। गैर राजभर कब लड़ाते हैं? जब इनका किसी पार्टी से गठबंधन नहीं रहेगा तो गैर राजभर को लड़ाएंगे।
पिछली बार तो मुख्तार अंसारी के सामने लड़ाए थे पूरा राजभर को।
जी, एक दिन भी विधानसभा में नहीं आए।
मुख्तार अंसारी के सामने लड़ा।
जब सदर मऊ से भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में मिला था इनके समधी महेंद्र राजभर को, और माननीय देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी आए थे इसी मऊ के धरती पर, और चारों विधानसभाओं को उन्होंने संबोधित करने के लिए उस मंच पर ये नहीं आए।
हम्म।
राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, इनका प्रत्याशी लड़ रहा था, खास करके इनका समधी भी थे, लेकिन उस मंच पर ये नहीं दिखे।
क्या वजह थी आपको लोग?
वजह थी मुख्तार अंसारी को वाकोभर देने के लिए उन्होंने टिकट लिया। दिल्ली में माननीय अमित शाह ने कहा कि हमारे कमल के फूल से मेरा प्रत्याशी लड़ेगा, चाहे चुनाव जीतेगा चाहे हारेगा, लेकिन ये इन्होंने कहा कि जब राजभर ही वहाँ से भारतीय जनता पार्टी लड़ाएगी तो हमसे वीर कौन राजभर है उत्तर प्रदेश में, हमको टिकट दे दीजिए।
हम्म।
ये डमी कैंडिडेट थे मुख्तार अंसारी के। वो मुख्तार अंसारी सदियों से बैठे बैठे जेल में अपना चक्रव्यूह रचता है, आज भी वो रच रहा है। आज भी ओम प्रकाश राजभर का दिल माफिया के साथ है। वो भी वो माफिया जो सैयद सलार मकसूद गाजी हमारे पूर्वज का जो
मनोज राजभर इतने दिन से पार्टी में जुड़े हुए हैं, इस समय एक अनिल राजभर हैं, वो समाज का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं या केवल वो भी वही खेल कर रहे हैं?
जी वो माननीय अनिल राजभर के साथ मैं निरंतर जब समाजवादी पार्टी में वो युवजन सभा के प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष थे और उपचुनाव लड़ रहे थे अपने पिताजी की मृत्यु के दौरान, उस समय से मैं उनके साथ निरंतर हूँ। वो सिर्फ समाज के युवाओं को जोड़कर और पूरे समाज के युवाओं को उन्होंने शोषण किया, एक भी समाज के युवाओं को जोड़ने का काम नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी में उनको आगे किए, लेकिन वह फेल है। वो फेल नहीं होते तो अभी सत्ताईस तारीख को मंडी लगने जा रही है इसी मऊ के धरती पर, हलधरपुर में माननीय ओम प्रकाश राजभर जी राजभर समाज की मंडी लगाएंगे। देखिएगा उस मंडी से क्या संदेश जाएगा।
वो जनसभा को आप मंडी कर देंगे?
जी, ये गलत इनको भारतीय जनता पार्टी ने आगे किया, यह फेल है। अभी उप उप मुख्यमंत्री जो है दिनेश, माननीय दिनेश शर्मा जी, उनको जहुराबाद विधानसभा में लेकर आए थे, फेलियर के हिसाब से लेकर आए थे, दिखाने के लिए कि राजभर समाज हमारे साथ है। जो कि उस रैली में माननीय अनिल राजभर की जो जनसभा हुई थी, माननीय दिनेश जी शर्मा जी आए थे, उसमें सारे बनारस के अदर जिले के इन्होंने ठाकुर, ब्राह्मण, अन्य जातियों को जो इनके समर्थक हैं, जिनको ये ब्राह्मणों कमवाते हैं बड़े पैमाने पर, ठेकेदार इनके जो वही हैं, जो इनके साथ में जो हैं जी, माननीय अनिल राजभर के साथ एक भी राजभर, ये जब जिले में आएंगे पूर्वांचल के जिले में तो दो राजभर अपने गाड़ी में बैठा लेंगे।
कौन कौन? अनिल राजभर क्या ओम प्रकाश?
जैसे ही ये अम्बेडकर नगर के बाद फैजाबाद रोड पर चढ़ते हैं, इनकी गाड़ी में ब्राह्मण और राजपूत हावी हो जाते हैं।
तो आप भी BJP से हैं, BJP से कहाँ कहाँ इतना दर्द है आपको?
मैं भारतीय जनता पार्टी से खर नहीं, अनिल राजभर की बैर नहीं।
अच्छा, तो अन, आ, ये
अनिल राजभर ने हमारा 18 साल से शोषण किया। एक ये जिले की अभी गठबंधन, जिले की जो कार्यकारिणी बन रही थी, उस जिले में मैंने कहा कि हमको जिला मंत्री या कोई भी पद दिलवा, दायित्व दिलवा दीजिए, उन्होंने नहीं किया।
कैसे शोषण कर लिया आपके? हम्म। उनके बस में तो जिला का था नहीं।
जो कि माननीय अनिल राजभर जी का पूरे पूर्वांचल में चार साल से मैं अपना आठ से नौ लाख रुपये अपने पिताजी का लगाकर मैं पूरे पूर्वांचल में बहराइच से लेकर और मिर्जापुर तक मैं हर जगह इनकी जनसभा कराया। अनिल राजभर जी कार्यक्रम क्या, एक बार राज्य स्वतंत्र प्रभार मंत्री बने, तीन साल इन्होंने, ढाई साल ढाई साल ये स्वागत समारोह इनका बीतने में लग गया। फिर इन्होंने ओम प्रकाश राजभर के सस्पेंड के बाद कैबिनेट मंत्री बने, फिर इनका स्वागत समारोह कैबिनेट मंत्री का होने लगा। अब क्या कर रहे हैं कि महाराजा सुहेलदेव राजभर का स्वागत समारोह, कोई काम, स्वागत समारोह में सुहेलदेव जी की और इनके स्वागत समारोह में पाँच साल बीतते जा रहा है।
कोई काम नहीं। आप भाजपा से हैं, भाजपा अनिल राजभर को यहाँ से घोषित समाज टिकट दे दे तो अनिल राजभर को वोट देंगे, क्या करेंगे?
किसको?
अनिल राजभर को वोट देंगे?
अनिल राजभर जी कोई सवाल ही नहीं, घोसी से मऊ में इतने राजभर ताकतवर हैं, उनसे अच्छा वक्ता है। भारतीय जनता पार्टी आगे तो करके देखे।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने तो कैबिनेट मंत्री बना दिया, कहीं मऊ से टिकट दे दे तो मनोज राजभर उनको वोट देंगे, प्रचार करेंगे?
भारतीय जनता पार्टी जिसको यहाँ देगी उसके लिए मैं प्रचार प्रसार करूंगा।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के लिए जीन जान लगा दूंगा।
अनिल राजभर का भी प्रचार करेंगे?
जी, अनिल राजभर आ जाए चाहे ओम प्रकाश राजभर आ जाए, हाँ हम प्रचार प्रसार करेंगे।
हम्म। तो काहे विरोध कर रहे हैं? अभी कर रहे हैं शोषण भी किए, प्रचार भी करेंगे।
मैं उनका इसलिए शोषण कर रहा हूँ कि समाज ने उनको नेतृत्व दिया कि अपने समाज को जोड़ो, लेकिन यह समाज को जोड़ नहीं सके।
हम्म। अरे छोड़िए, अब मऊ की क्या मूल समस्या है, मऊ की बात करिए।
मऊ की समस्या यह है कि यहाँ पर विकास पुरुष स्वर्गीय कल्पनाथ राय जब थे, इतना यहाँ पे विकास हुआ, लेकिन उनके मरने के बाद लगता है जैसे जनप्रतिनिधि का नेतृत्व यहाँ पे मऊ जनपद में खाली है। जैसे यहाँ का विधायक है, सदर में हम खड़े हैं, सदर का विधायक आजीवन जेल में रहता है, फिर भी यहाँ की जनता इतनी ना समझदारी दिखाकर उसको जिताती है। पूरी दुनिया ने देखा, पूरे भारत हिंदुस्तान ने देखा कि यहाँ का वर्तमान जो सांसद है वह बलात्कार का उस पर आरोप लगा था, फिर भी बलात्कार को जानते हुए जिस दल से उसने टिकट पाया था उसने भी सस्पेंड नहीं, टिकट उसका नहीं काटी कि इसको मैं, मुझसे भूल हो गई है।
घो
फिर भी यहाँ की जनता ने, जनता जैसा कर रही है वैसा जनता भोग भी उठा रही है।
तो घोसी के विधायक हैं वो भी राजभर हैं, वो राजभर कुछ कर रहे हैं।
माननीय विजय राजभर जी जितनी उनकी औकात है, दो साल का उनका सिस्टम है, एक साल उनकी कोरोना में चली गई, राशि भी चली गई कोरोना पीरियड में, दूसरी साल की है ये राशि आई है, संपूर्ण रूप से वो विकास कर रहे हैं। मरने जीने गांव-गांव में लोगों के पास वो जा रहे हैं। मिलनसार विधायक है, युवा है, तेज तरार है, उनसे भारतीय जनता पार्टी
हम्म। राजभर समाज का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं वो, कुछ राजभरों की बात करते हैं।
जी बिल्कुल राजभरों की नहीं, सर्व समाज की वो बात कर रहे हैं घोसी विधानसभा में जीतने के बाद। जब से चुनाव
हाँ, तो अनिल राजभर भी तो सर्व समाज की बात करते हैं, काहे उनसे खफा है इतना?
अनिल राजभर से मैं ही खपा हूँ कि मेरे दिल पर बीती अट्ठारह साल से निरंतर मैं उनके साथ रहा हूँ।
हम्म।
जिस दल में उन्होंने रहा, समाजवादी पार्टी से जब वो निष्कासित हुए तो माननीय स्वर्गीय अमर सिंह ने पार्टी बनाया। उस पार्टी में ये राष्ट्रीय संयोजक थे, उनके पार्टी में मैं था। उसमें देवरिया कहाँ, गाजीपुर जहाँ जहाँ इन्होंने बुलाया, हम लोग भीड़ लेकर जुटाए। और मुझे कोई उनका एक काम है, लिखो फेंको, यूज यूज एंड थ्रो।
ले उसके बाद आपको तरजीह नहीं कोई दी। अरे कितना पैसा अनिल राजभर चक्कर में कितना पैसा खर्चा हुआ आपका?
मेरा कम से कम आठ नौ लाख रुपया खर्च हुआ है उनके चक्कर में चार साल के अंतर्गत।
हम्म। खेत तो भी बिका क्या?
नहीं, मेरा खेत नहीं बिका है, मैं खुद सक्षम हूँ, हम अपने पिताजी की दौलत को मैंने लुटाया है जी, कुछ नहीं।
हम्म। लेकिन लुटा दिए आप उनके चक्कर में, कुछ मिला नहीं। अच्छा ये बताइए कि टिकट की दावेदारी कर रहे हैं आप?
मैं घोसी से अभी जो बीता है उपचुनाव, इसमें मेरी प्रबल दावेदारी थी भारत भारतीय जनता पार्टी से, और इस बार मेरी प्रबल दावेदारी है कि मैं वहाँ का लोकल लड़ने वाला हूँ, छात्र संघ महामंत्री रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
इक्कीस साल का मेरा राजनीतिक करियर है। मेरे पिताजी चार बार प्रधान रहे, वो भी निर्विरोध प्रधान रहे। मेरी माताजी उस समय बीडीसी सदस्य थी जब जनता द्वारा बीडीसी नहीं होता था, ग्राम प्रधानों द्वारा होता था। हमारे भाई जिला पंचायत सदस्य सन 2004 में रहे हैं। काफ़ी मेरी जी मेरी काफ़ी पारिवारिक राजनीतिक।
मतलब राजनीतिक बैकग्राउंड है आपका तो ठीक। अच्छा मान लीजिए मुख्तार अंसारी भी तुम्हें टिकट मिल गया तो दहाड़ेंगे।
मुख्तार अंसारी क्या कोई भी सामने आएगा बाहुबली, मैं उससे लड़ने के तैयार हूँ।
हम्म।
मैं सुहेलदेव जी का वंशज हूँ, मैं किसी से झुकने वाला काम हम नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
स्वाभिमान बेच कर हम राजनीति कर, नहीं करते हैं। हम भी चाहते तो मंत्री जी के साथ रहकर अनिल राजभर जी का मैं भी यहाँ पर अच्छाई उनका बताता, लेकिन उनका पूरे प्रदेश में उनका विरोध है, कोई भी नहीं है।
स्वाभिमान से कोई समझौता नहीं।
जो भी वोट और जो पड़ेगा तो वो देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी के कर्मों से और देश के गृह मंत्री माननीय अमित शाह जी के कर्मों द्वारा भारतीय जनता पार्टी के साथ आज योगी जी तो हमारे जब ये हिंदू वाहिनी बनाए थे तो इसी जनपद के पूर्व जिला अध्यक्ष थे बड़े भाई हमारे सुजीत सिंह, मैं उनको राजनीतिक गुरु भी कह सकता हूँ।
योगी के नाम पे नहीं उठ पड़ेगा क्या?
उनके साथ हम लोग उस समय हिंदू वाहिनी में थे।
मतलब इतना ये थे मनोज राजभर हैं, इनका पूरा राजनीतिक बैकग्राउंड है, लेकिन अभी तक इनको कोई ऐसा पद नहीं मिला। इसके साथ ही ये जो कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर हैं उनसे खासा नाराज़ दिख रहे हैं। अब देखते हैं आगामी चुनाव में इनका क्या मूड रहता है और किसका सपोर्ट करते हैं।
मैं सर आरएसएस का मैं बाल संघ सेवक भी रह चुका हूँ।
अरे कई पार्टी में आप घूमे।